Hello Friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ना, इसे आप केक तो बिल्कुल मत समझिएगा और ना ही ये कोई मिठाई है। आज की जो रेसिपी है ना, ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होगा। आप इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं और बच्चों को तो ये इतना पसंद आएगा कि आप इसे लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में दो कटोरी सूजी डालेंगे। आप सूजी अपने अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर लीजिएगा और एक ही बर्तन सेट कीजिएगा, उसी से सारा मेजरमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इस कटोरी से दो कटोरी सूजी ले रही हूँ। और उसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिएगा। और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी दही। उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी दही भी लिया है। तो जितना सूजी लेना है ना, उसका आधा दही लेना है। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी दही इसमें डाल रही हूँ और साथ ही में एक कटोरी इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी ना तो आगे हम पानी और ऐड करेंगे इसमें। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन ये अभी बहुत गाढ़ा है क्योंकि सूजी को हम रखेंगे पंद्रह मिनट के लिए फूलने के लिए। तो जब ये फूलेगा ना तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आधा कटोरी पानी और ऐड कर रही हूँ इसमें। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे कवर करेंगे और कवर करके रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे फूलने के लिए, जिससे कि सूजी बहुत अच्छे से फूल जाएगा। अगर ज़्यादा गाढ़ा हुआ ना तो हम बाद में पानी और ऐड कर लेंगे। और जब तक ये सूजी फूल रही है तब तक हम इसके आगे की तैयारी भी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ब्रोकली लिया है, ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है फ्रेंड्स। तो अब हम इस ब्रोकली को छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया है और अब हम क्या करेंगे कि गैस की तरफ चलेंगे और गैस पर मैंने कढ़ाई में पानी डालकर रख दिया था गर्म होने के लिए। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे एक चम्मच और उसके बाद हम इसमें ये ब्रोकली डाल देंगे। ब्रोकली को हमें बॉईल नहीं करना है फ्रेंड्स, इसे हमें बस दो से तीन मिनट के लिए गर्म पानी के अंदर रखना है, जिससे कि इसमें जितने भी डस्ट और इम्प्योरिटीज होगी ना वो निकल आएगी। तो इस तरीके से हम दो से तीन मिनट के बाद इसमें से इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं इसको गर्म पानी में छोड़े हुए मुझे। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो इसको बहुत बारीक बारीक कट कर लेंगे। और अब मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाला है, बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है इसको बनाने के लिए, बहुत थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। और जैसे ही ये अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें बारीक कटे हुए लहसुन और अदरक डालेंगे। लहसुन अदरक की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। लहसुन अदरक को बस कुछ सेकंड के लिए हम तेल में इस तरीके से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज का प्याज लिया था और उसको बहुत बारीक बारीक इस तरीके से कट कर लिया है।
प्याज को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और बस एक मिनट के लिए भूनेंगे, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है प्याज को। और उसके बाद हम इसमें ब्रोकली ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ब्रोकली को बहुत बारीक बारीक कट कर लिया था। तो इसी तरीके से इसको बहुत बारीक बारीक कट कर लेना है और उसके बाद इसमें ऐड करना है। इसमें मैं जितनी भी सब्जियाँ ऐड करूँगी ना फ्रेंड्स, आप अपने अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं और आपको जो भी सब्जियाँ पसंद हो ना आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ब्रोकली को भी हमें एक से दो मिनट के लिए भुनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। उसके बाद मैं यहाँ पर शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ। शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक बारीक इस तरीके से कट कर लिया है। और उसके बाद मैं इसमें गाजर ऐड कर रही हूँ। गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया था, मोटा मोटा मैंने कद्दूकस किया है इस तरीके से। अब इन सारी सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें और उसके बाद इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक छोटी चम्मच नमक इसमें ऐड कर रही हूँ। तो नमक को भी हम इसमें मिक्स करेंगे और इसे दो मिनट के लिए और भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और सब्जियों को दो मिनट के लिए और हम भून लेंगे। तो यहाँ पर ये सारी सब्जियाँ अच्छे से भून गई है। बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम भूनना है इन सारी सब्जियों को। और उसके बाद हम लास्ट में ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। तो टमाटर का जो पल्प होता है ना, वो आपको निकाल देना है और उसके बाद टमाटर को बारीक बारीक कट करके इसमें डालना है। और साथ ही में मैं इसमें आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप कूटी हुई काली मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मैं इसमें एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। अब इन सारी चीज़ों को हमें इसमें मिक्स करना है और यहाँ पर हमें अब आगे भूनने की ज़रूरत नहीं है, इसे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे उतार कर छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। और इधर इस सूजी को रखे हुए पंद्रह मिनट लगभग हो गए हैं और ये जो सूजी है ना बहुत अच्छे से फूल गई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे। बेसन डालने से क्या होगा, एक तो इसमें बाइंडिंग आएगी और दूसरा ये जो बेसन है ना इसमें फ्लेवर भी लेके आएगा। तो इसे भी हम इसमें मिक्स करेंगे और यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर रही हूँ। पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ना तो पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, बस इसी तरीके का रखना है। तो चलिए अब मैं इसको साइड में रख देती हूँ और यहाँ पर मैंने लिया है इस तरीके का एक केक टिन जिसमें हम केक बनाते हैं, या फिर आप इसकी जगह पर कोई भी मतलब इस तरीके का बर्तन ले सकते हैं या फिर आप छोटी-छोटी कटोरियों में भी इसको बना सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ऑयल से, चारों तरफ अच्छे से इसको ग्रीस कर लेना है। तो यहाँ पर ये केक टिन अच्छे से ग्रीस हो गया है, इसे भी हम साइड में रख देते हैं अभी। और यहाँ पर ये जो सब्जियाँ हैं ना ये भी ठंडी हो गई हैं। तो अब हम इसमें दो चम्मच टोमेटो केचप ऐड करेंगे।
टोमेटो केचप डालने से इसका जो फ्लेवर है ना फ्रेंड्स और भी बढ़ जाता है और बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। तो अगर आपको टोमेटो केचप पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर इसके बगैर भी आप इसे बना सकते हैं। तो इसे भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अभी हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर अब हम इस बैटर में इनो ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक सैसे ले रही हूँ इनो का और ये सारा नहीं डालना है, मैं इसमें आधा डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी सूजी के हिसाब से आधा इनो ऐड किया है। अगर इनो थोड़ा सा कम ज़्यादा भी होता है ना फ्रेंड्स तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसे भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि इस बैटर को ग्रीस किए हुए केक टिन में डाल देंगे। तो सारा बैटर एक ही साथ नहीं डालना है इस केक टिन में, आधा डालना है अभी और आधा हमें बाद में ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी आधा डालेंगे और इसको इस तरीके से दो तीन बार टैप टैप कर लेंगे। और अब चलते हैं गैस की तरफ फटाफट से। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में पानी डालकर रख दिया था और आप देख सकते हैं मैंने इसके बीच में स्टैंड भी लगाया है और पानी बहुत अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस बैटर वाले केक टिन को इसमें रख देंगे और इसे कवर कर देना है। तो यहाँ पर मैं इस पतीले से इसको कवर कर रही हूँ क्योंकि इस कढ़ाई के ऊपर ना ये पतीला फिट हो रहा था, तो मैंने इसे इस पतीले से ही कवर कर दिया है। तो अभी हमें इसे पाँच से छः मिनट के लिए स्टीम करना है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं करना है, नहीं तो क्या होता है कि पानी बॉयल होकर बाहर निकलने लगता है। तो यहाँ पर इसे स्टीम होते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स और आप देख सकते हैं ये जो सूजी है ना वो थोड़ा सा फूल गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि हमने जो सब्जियों वाला स्टफिंग बनाया था ना वो इसके बीच में इस तरीके से डाल देंगे। इस तरीके से हमें चारों तरफ सब्जियों से इसको कवर कर देना है। और अब मैं इसके ऊपर चीज़ भी ऐड कर रही हूँ। तो चीज़ को मैंने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया था, उसके बाद मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ। अब आप इसकी जगह पर यहाँ पर पनीर भी ऐड कर सकते हैं, पनीर को कद्दूकस करके आपकी चॉइस है, आप जो ऐड करना चाहे इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर आप बिना पनीर या फिर बिना चीज़ के भी बना सकते हैं। लेकिन इसे डालने से ना थोड़ा सा बच्चों का चॉइस बढ़ जाता है, बच्चे बहुत चाव से खाते हैं इसको पनीर और चीज़ के नाम पर। तो अगर आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैंने इसके ऊपर चीज़ को इस तरीके से डाल दिया है, आप देख सकते हैं चीज़ से मैंने इसको कवर कर दिया है। और अब इसके ऊपर हम जो बचा हुआ बैटर था ना वो डालेंगे। सारे बैटर को हम इस तरीके से इसके ऊपर डाल देंगे और अच्छे से इसको कवर कर देंगे और इसे स्टीम होने देंगे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए। तो अब मैं 15 से 20 मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर इसे स्टीम होते हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। तो एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से फिंगर्स की मदद से आप छूकर चेक कर सकते हैं इसको, बिल्कुल ड्राई ड्राई लगेगा, हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल नहीं चिपक रहा है।
यानी कि ये बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है। तो अब हम इसमें से इसे निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे डिमोल्ड करेंगे, इसमें से निकालेंगे। गरम गरम में इसमें से ना निकाले फ्रेंड्स, ये निकलेगा भी नहीं और अगर निकलेगा तो टूट जाएगा। तो ठंडा होने के बाद ही इसमें से निकालिएगा। तो यहाँ पर ये ठंडा हो गया है अच्छे से। तो अब हम एक चाकू की मदद से इसके साइड साइड से इस तरीके से इसको निकाल लेंगे ताकि आसानी से इसमें से ये निकल आए। और इसे एक प्लेट में इस तरीके से टैप टैप करते हुए निकाल लेंगे। बहुत आसानी से निकल आता है। ये देखिए फ्रेंड्स, देखने से तो लग रहा है कि केक है, लेकिन केक तो है ही नहीं फ्रेंड्स। ये हमने एक नाश्ता बनाया है, हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करते हैं और इसका फ्लेवर भी बढ़ाते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालकर रख दिया था गर्म होने के लिए। और जैसे ही ये थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, हम इसमें सरसों के दाने ऐड करेंगे और इसे थोड़ा सा चटकने देंगे। और उसके बाद हमने जो ये नाश्ता बनाया है ना, उसको इस तरीके से रख देंगे इसमें और फ्लेम को लो रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इसे थोड़ा सा नीचे से क्रिस्पी होने देंगे और थोड़ा सा कलर भी आ जाएगा, तो देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा और खाने में भी। तो यहाँ पर ये एक तरफ से देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों तरफ से इसको इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया है। और ये देखिए देखने में कितना प्यारा लग रहा है और खाने में तो इतना ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स कि आप इसे खाते रह जाएंगे। तो इस तरीके से धनिया के पत्ते से डेकोरेट करेंगे और इसे कट करेंगे। और ये लीजिए, ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप इसे टोमेटो केचप और मेयोनीज के साथ डेकोरेट करके इस तरीके से खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।